नमस्कार दोस्तों दोस्तों chhattisgarh में अभी दो हज़ार तेईस में विधानसभा चुनाव होने के बाद में भाजपा की जो जीत हुई है दोस्तों, तो इसमें दोस्तों तो मुख्यतः छह जो चेहरे हैं
जिनके बारे में बात करेंगे दोस्तों, और मुख्यतः उन्होंने मुख्यमंत्री पद पे कौन से जो चेहरे हैं जो रह पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज यहीं पे चर्चा करेंगे।
दोस्तों अगर chhattisgarh में BJP की बात होती है तो सबसे जो पहले जो चेहरे नज़र आते हैं दोस्तों वो है डॉक्टर Raman सिंह जी, जो कि पूर्व मुख्यमंत्री रह चुके हैं और दोस्तों उनके राजनीति में बहुत बड़ा योगदान रहा है, जो कि chhattisgarh की जनता उन्हें भरपूर प्यार जो दिए थे। और दोस्तों BJP एक बार उनको भी मुख्यमंत्री के दावेदार फिर से रख सकते हैं। दोस्तों chhattisgarh में जो दूसरा चेहरा है वो है brijmohan अग्रवाल जी, जो कि भाजपा से जो है रायपुर नगर दक्षिण से लगातार आठवीं बार जो है विधायक पद के दावेदार बने हैं। दोस्तों विपक्ष में रहते हुए भी उनका जो है लोकप्रियता कम नहीं हुई थी, जो कि BJP उनको भी एक बार
जो है मुख्यमंत्री बना सकती है।
दोस्तों BJP में जो तीसरा चेहरा है वो है दोस्तों राजेश मूणत जी का, जो कि पूर्व जो है मंत्री रह चुके हैं दोस्तों, तो उनको भी एक राजनीतिक में अनुभव रहा है, तो उनको भी एक बार जो है मुख्यमंत्री के दावेदार रख सकते हैं। दोस्तों चौथा जो चेहरे हैं वो है arun sao जी, जो कि भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष हैं और दोस्तों उनकी जो अध्यक्षता में जो भाजपा जो है बहुत बड़ी जो जीत हासिल की है, तो दोस्तों एक बार उनको भी
BJP जो है मुख्यमंत्री के दावेदार रख सकती है।
दोस्तों जो पांचवा जो चेहरे हैं वो है op chodhari जी का, जो कि दोस्तों BJP में खुद अमित शाह जी बोले थे कि आप इनको विधायक बनाइए, बड़े आदमी हम बनाएंगे। तो जो दोस्तों ये कौन से इशारा दे रहे थे कि क्या उनको मुख्यमंत्री के दावेदार मानते हैं BJP,
देखना बड़ा ही दिलचस्प रहेगा। तो दोस्त देखिए दोस्तों क्या रिजल्ट आता है, BJP क्या सोचती है और क्या कुछ खास होने वाला है। तो देखिए मुख्यमंत्री के दावेदार हो भी सकते हैं op chodhari जी। दोस्तों छठवां जो चेहरे है वह मोतीलाल साहू जी का, जो कि रायपुर ग्रामीण से जीत के आए हैं। तो दोस्तों उनका बड़ा ही दिलचस्प रहेगा। दोस्तों बारह विधायक जो है साहू समाज से बन के आए हैं इस बारी जो है देख सकते हैं, तो जिसमें कि छह भाजपा है और छह कांग्रेस है। तो दोस्तों देखना बड़ा ही दिलचस्प रहेगा कि क्या मोतीलाल जी को क्या मुख्यमंत्री के दावेदार बनाते हैं। दोस्तों chhattisgarh में BJP के और बड़े बड़े नेता हैं, तो दोस्तों कई लोगों का जो है नाम छूट गया है, इसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूं। दोस्तों आपका क्या राय है इसमें कमेंट करके बताइएगा, और कौन से जो है नेता है जिसको आप मुख्यमंत्री के चेहरे में देखना चाहते हैं। तो दोस्तों यह छोटा सा रिव्यू था जो मैं निकाला था, और दोस्तों आपका इसमें क्या राय है उसको भी कमेंट करके बताइएगा। और देखना बड़ा ही दिलचस्प रहेगा कि कौन आता है और कौन से वो चेहरे हैं जो कि मुख्यमंत्री के दावेदार बनेंगे, और कौन जो है अपना सरकार बनाता है और कौन है जो नया मुख्यमंत्री बनता है। तो चलिए दोस्तों इसी आशा विश्वास के साथ में ये वीडियो यहीं पे समाप्त करता हूँ। तब तक के लिए जय जोहार, जय chhattisgarh, जय हिंद, जय भारत।